Please subscribe our channel, like, comment and hit the bell icon.
Hello students, myself Deepak Yadav और स्वागत करता हूं आप सबको आपके ही यूट्यूब चैनल Shikshan Academy पर। आज इस video में हम एक ऐसे इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हो यहाँ पे title, how to fill board exams detail. जो board exam में आप पहले, जैसे आप टेंथ में हो या ट्वेल्थ में हो, board exam में आप जाते हो तो आपको एक सप्लीमेंट्री मिलती है। उस सप्लीमेंट्री को आप किस तरह से फिल करते हो, इसी का ये video है। બોર્ડ પરીક્ષાની માહિતી કેવી રીતે ભરશો, આ બધા ये सब की जानकारी आपको इस video में मिल जाएगा कंप्लीट। चाहे आप हिंदी मीडियम में हो या फिर इंग्लिश मीडियम में हो या फिर गुजराती मीडियम में, कोई भी मीडियम में हो, सभी स्टूडेंट को इसी तरह से सप्लीमेंट्री भरना होता है। ठीक है, किस तरह से आप जानते हो कि जब board exam में जाते हो तो आपको वहाँ पे Barcode sticker मिलता है एंड खाकी स्टिकर मिलता है। ये दोनों को आप किस तरह से चिपकाओगे और कौन-कौन सी डिटेल्स आप फिल करोगे, कैसे फिल करोगे, सबकी जानकारी आपको इस video से मिल जाएगी। तो अगर आप चैनल पे नए हो या फिर चैनल को आपने अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है, please first of all channel को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट video का अपडेट मिलता रहेगा। तो स्टार्ट करते हैं हम स्टूडेंट्स, किस तरह से हमें इसको फिल करना है, पूरी जानकारी हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। ओके, तो जैसे आप देख रहे हो यहाँ पे, ये आपका जो board exam में जब जाते हो तो सप्लीमेंट्री आपको मिलती है, Answer Book जिसको हम बोलते हैं, वो आपका कुछ इस तरह से दिखता है। जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हो, ये आपका Answer Book का ये आपका फ्रंट पेज है। ठीक है, आगे का page for standard 10th and 12th। देखो ट्वेल्थ वाले तो ये, ट्वेल्थ वाले जो हैं वो एक बार टेंथ की एग्जाम दे चुके हैं, that means उनको इतना ज़्यादा टेंशन नहीं होता, बट टेंथ वाले थोड़ा सा नर्वस फील करते हैं इसको फिलअप करने पे। क्यों? उनको डर रहता है कहीं कुछ मिस्टेक ना हो जाए, मिस्टेक हो गया तो क्या होगा। ठीक है, ये सभी आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये video देख लो, उसके बाद अगर आप एग्जाम में बैठ गए तो किसी से भी आपको पूछने की ज़रूरत नहीं है, आप तुरंत के तुरंत फिलअप करना शुरू कर दोगे, क्योंकि आपको सब कुछ पहले से मालूम ही रहेगा। तो आप जैसा देख रहे हो इस तरह से आपका Answer Book का फ्रंट पेज दिखता है। ठीक है, आपका पहला पेज है। जैसे ही आप पेज को ओपन करते हो, ठीक है, तो उसके सेकंड पेज पे आपको कुछ इस तरह से दिखता है, जिसमें आपको लिखा रहता है परीक्षार्थी माटे अगत्यनी सूचनाओं। ठीक है, आपके लिए कुछ यहाँ पे सूचनाएं दी रहती हैं। अब इस सूचना को पहले हम पढ़ लेते हैं क्या इन्होंने सूचना दिया है, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे कि कैसे फिलअप करते हैं, क्योंकि आपको सूचना पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप एग्जाम में बैठोगे तो आपको ये आपको Answer Book दे देंगे, उसके बाद टाइम आपको मिलता है पाँच दस मिनट आपके इसका इंस्ट्रक्शन पढ़ सको। तो इसको जूम करता हूँ मैं पहले।
देखो टोटल ओके, तो यहाँ पे देख रहे हो जैसे પરીક્ષાર્થી માટે અગત્યની સૂચનાઓ, तो इंस्ट्रक्शन देखते हैं। जैसा कि यहाँ पे देख रहे हो, પરીક્ષાર્થીઓ જવાબ લખવાનું શરૂ કરતા પહેલા નીચેની અગત્યની સૂચનાઓ અવશ્ય વાંચી લેવી। परीक्षार्थी मतलब जो स्टूडेंट वहाँ पे एग्जाम देने बैठे हैं, एग्जाम जो आंसर लिखने से पहले आपको कुछ जो इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं आपको अवश्य पढ़ना है। આ સૂચનાઓને નો ભંગ કરવા બદલ વિદ્યાર્થી સામે બોર્ડના નિયમો તથા શિક્ષક કોષ્ટક મુજબ શિક્ષાત્મક કાર્યવાહી કરવામાં આવશે। अगर आप क्या करते हो, ये जो सूचना है अगर पढ़ने के बाद आपको इसमें से सपोज कोई मिस्टेक करते हो या फिर आप उस सूचना को भंग कर रहे हो नियम को, तो वो जो यहाँ पे बोर्ड के नियम होते हैं या शिक्षात्मक कोष्टक को, शिक्षा कोष्टक के अनुसार आपके ऊपर कार्रवाई भी की जा सकती है। इसलिए इस इंस्ट्रक्शन को ध्यान से पढ़िए और अच्छे से फिलअप कीजिए। तो जैसा फर्स्ट नंबर आपको बोला गया है પરીક્ષાર્થીની ફી રસીદ, ફી રસીદ मतलब प्रवेश पत्र। अब प्रवेश पत्र जैसे कि हॉल टिकट आपका, ठीक है, ये जो आपका हॉल टिकट होता है પરનો બેઠક નંબર તથા Barcode sticker પરનો બેઠક નંબર। आपको देखो जब आपको यहाँ पे प्रवेश पत्र मिलेगा मतलब हॉल टिकट, वहां पे आपका सीट नंबर दिया रहेगा जिसको बैठक नंबर बोलते हैं। इसी तरह आपको एक Barcode जो मैंने आपको दिखाया, अभी आपको Barcode के बारे में भी पूरा डिटेल से बताऊंगा अंदर, तो ये Barcode पर का जो यहाँ पे सीट नंबर है दोनों सेम होना चाहिए, ठीक है। इतनी चीजें એક જ છે। ચકાસી તથા Barcode sticker પરનો વિષય કોડ બરાબર છે તેની ખાતરી કરી મુખ્ય પૃષ્ઠ ઉપર બતાવેલ Barcode sticker ચોટવાડા ચોંટાડવાના ખાનામાં Barcode sticker ચોંટાડવું। तो देखो सबसे पहले क्या करना है आपको, जो आपके पास हॉल टिकट है एंड स्टिकर है दोनों का सीट नंबर आपको चेक कर लेना है, दोनों सेम है कि नहीं है। उसके बाद आप यहाँ पे सब्जेक्ट कोड देख लोगे, विषय कोड जो रहेगा वो बराबर है कि नहीं है, चेक कर लिया आपने। उसके बाद जब आप सभी राइट होंगे तो आप जो स्टार्टिंग पेज होता है मतलब मुख्य पेज, फ्रंट पेज पे आप यहाँ पे Barcode sticker को चिपकाओगे। कहाँ पे चिपकाओगे, जहाँ पे उसको आपको जगह दी रहेगी। अभी मैं आपको आगे video में बताऊंगा कहाँ पे चिपकाना है, पहले हम नियम को सिर्फ पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब देखो Barcode sticker સાથે કોઈ પણ પ્રકારના ચેડા કરવા नहीं। Barcode sticker आपको मिलता है चिपकाने के लिए, तो उससे साथ कुछ भी करना नहीं है, जहां पे आपको बोला गया वहीं पे आप चिपका दोगे। आगे પરીક્ષાર્થીએ ફી રસીદ પ્રવેશપત્ર અનુસાર પોતાનો બેઠક નંબર ફક્ત નિયત જગ્યા સામે છેકછાક કર્યા સિવાય અંગ્રેજી અક્ષરોમાં અંકો અને શબ્દો બંનેમાં લખો। देखो अगर आप क्या है परीक्षार्थी जो भी आप स्टूडेंट बैठे हैं, आपके पास यहाँ पे प्रवेश पत्र मतलब हॉल टिकट है, उसके अनुसार जो आपका सीट नंबर है उसको यहाँ पे किसमें देखो नियत जगह पे मतलब बिना कोई छेक-छाक किए, कोई भी मिस्टेक किए, आपको जहां पे बोला गया वहां पे आप सीट नंबर राइट करोगे, वो भी किसमें, अंग्रेजी अक्षर में, इंग्लिश में राइट करो, चाहे आप हिंदी मीडियम का हो, गुजराती मीडियम का हो या फिर इंग्लिश मीडियम में, कोई मीडियम के हो, सभी को इसी तरह से लिखना है। तो जैसे आपको यहाँ पे एक सीट नंबर एग्जांपल आपका सीट नंबर दिया गया C two four five nine one two eight, तो क्या करोगे इस तरह से आपको ब्रैकेट रहेगा सात, आपका हो सकता है सीट नंबर आपका छः आंकड़े का है तो कोई प्रॉब्लम नहीं। तो जैसे सी लिखोगे तो आगे यहाँ पे आगे जो भी जितना जैसे सेवन डिजिट का है तो सेवन डिजिट में लिखो, सिक्स डिजिट का है तो सिक्स डिजिट में। तो आपने इंग्लिश में लिख दिया। अब इसी को आपको क्या करना है, वर्ड्स में राइट करना है, बट कैसे, इंग्लिश वर्ड में। तो पहले सी है तो सी करके इस तरह से आप क्या कर दोगे, यहाँ पे डैश। उसके बाद ये देखो एक एक नंबर लिखना है, वन वन डिजिट, टू है तो टू लिखो इस तरह से, देन फोर राइट करो, फाइव है तो फाइव, देन नाइन, देन क्या है वन, इस तरह से टू, देन एट, इस तरह से आप राइट करोगे। ठीक है, આ પ્રમાણે દરેક વિદ્યાર્થી પોતાનો નંબર અંકો અને શબ્દોમાં લખશે। આગળની तो दो आपने इंस्ट्रक्शन देख लिए, तीसरा सूचना देखते हैं हम। थर्ड आपका પરીક્ષાર્થીએ જવાબ વહી मतलब देखो પૂરવણીના કોઈ પણ પાના પર પોતાની ઓળખ પ્રકટ થઈ શકે તેવા નંબર કે નિશાન ब्रैकेट में लिखा देવી દેવતાઓના નામ કે કોઈ પણ ધાર્મિક ચિહ્નો સહિત કે લખાણ કરવું नहीं। अब जो भी स्टूडेंट एग्जाम दे रहे हैं, अब आपके पास क्या होगा, जवाब मतलब Answer Book, पूर्वणी मतलब आप एक्स्ट्रा Answer Book लेते हैं तो उसमें आपको कोई भी प्रकार का ऐसा कुछ भी साइन नहीं लिखना है या फिर कुछ ऐसा नंबर नहीं लिखना है जिससे वहां पे क्या हो सके, आपका पहचान प्रकट हो सके, या फिर कोई भी देवी देवताओं के धार्मिक चिन्हों का उल्लेख करना नहीं है। ओके, चौथा नियम देखते हैं, પરીક્ષાર્થીએ વર્ગખંડમાં હાજર ગેરહાજર રિપોર્ટ પત્રક। आपको देखो जब एग्जाम में बैठोगे तो आपके जो वहां पे कोऑर्डिनेटर होंगे, ठीक है, वो आपके पास यहाँ पे एक पेज लेके आएंगे जिसमें परीक्षार्थी का जो भी आप स्टूडेंट का हाजिर मतलब आप प्रेजेंट हो या एब्सेंट हो वो काउंट की जाता है वहां पे। और वहां पे आपको सीट नंबर लिखा रहता है कौन कौन से, एक तो जवाब वही मतलब आपका क्वेश्चन देखो एक खाने में आपका यहाँ पे लिखा रहेगा जवाब वही नंबर मतलब Answer Book का नंबर, एक में आपका यहाँ पे Barcode sticker पर नंबर, दोनों सब कुछ आपको वहां पे चेक करके फिर इस अपने जहां पे आपका सीट नंबर है उसके सामने ही आपको साइन करना है, आपका सिग्नेचर लेंगे। पांचवा नंबर देखते हैं, પરીક્ષાર્થીનો પરીક્ષાનો સમય પૂર્ણ થવાના દસ મિનિટ અગાઉ મુખ્ય જવાબવહી તથા પૂરવણી ઉપર ખાકી સ્ટીકર નિયત જગ્યાએ ચોંટાડવાનું રહેશે। अब सपोज क्या है, एग्जाम फिनिश हो रही है, ठीक है, एग्जाम फिनिश होने से 10 मिनट पहले ही आपको पूरा कंप्लीट देना है, कर देना है खाकी स्टिकर चिपका के। खाकी स्टिकर क्या होता है, कैसे चिपकाना है, उसको हम देखेंगे वीडियो में भी। आगे सिक्स नंबर का रीड करते हैं, જવાબ વહી કે પૂરવણીના કોઈ પણ ભાગમાં લખાણ કરવી વખતે કરતી વખતે વાદળી ભૂરા રંગની શાહી સ્યાહી બોલપેન સિવાય અન્ય કોઈ પણ રંગની બોલપેન શાહીનો ઉપયોગ કરવો નહીં। देखो अगर आप वहां पे जवाब मतलब आंसर राइट कर रहे हैं, किसमें जवाब Answer Book में आप डिटेल फिलअप कर रहे हैं, देन आपको क्या करना है, आपको या तो ब्लू पेन से या तो ब्लैक पेन से ही भरना है, दूसरा कोई पेन का यूज नहीं करना है। ठीक है, જવાબના માથાડા પેટા માથાડાની નીચે લીટી દોરવા માટે।
પણ અન્ય કોઈ પણ રંગની શાહીનો ઉપયોગ કરનો। सपोज आप कोई लाइन वहाँ पे ड्रॉ करते हैं इस तरह से क्वेश्चन के ऊपर, ठीक है, या फिर क्वेश्चन के साइड में, तो आपको फिर भी आपको या तो क्या करोगे, ब्लू पेन से ही करना है, दूसरा कोई भी पेन यूज नहीं करना है। सातवां नंबर का देखते हैं, सेवन नंबर का इंस्ट्रक्शन, પ્રત્યેક પાનાની બંને બાજુએ લખવું। आपको क्या है, पेज नंबर जैसे पलटो दोनों साइड आपको लिखना है, ऐसा नहीं वन साइड राइट करो दूसरे साइड नहीं, पेज के पेज के दोनों साइड लिखना है। વિભાગવાર પ્રશ્નોના ઉત્તરો લખો। तो देखो आपको क्या करना है, विभागवार मतलब सेक्शन वाइज आपको लिखना है। देखो વિભાગ સેક્શન બદલાય એટલે ઉત્તરનો નવા પાના પરથી લખવાનો શરૂ કરો। जैसे आपने एक सेक्शन लिख दिया सेक्शन ए, सेक्शन ए के बाद आपका सेक्शन बी आ रहा है, बट आपके पास आधा पेज बचा हुआ है, तो उस आधे पेज को आप छोड़ के नए पेज पे लिखोगे, ठीक है। दैट मीन्स नया सेक्शन नया विभाग आपको नए पेज से लिखना है। વિભાગવાર પ્રશ્નોનું પ્રશ્ન ક્રમાંક જે તે હાંસિયામાં લખવા, વિભાગ બદલાય પછી પ્રશ્ન ક્રમાંક સળંગ ક્રમમાં જ લખવાનું રહેશે। देखो आप क्या करोगे, जैसे एक विभाग है, ठीक है, सेक्शन है, उसमें आप जिस प्रमाण में चाहे उस तरह से आप लिख सकते हैं, बट जैसे ही आपका यहाँ पे सेक्शन बदलता है तो आप प्रश्न क्रम क्रमांक को क्या करोगे, अपने सलंग लिखोगे, ठीक है। ऐसा नहीं पांचवा बाद में लिख दे, तीसरा उसके बाद लिखे, ओके। जैसे आप सीरीज वाइज लिखोगे तो ज़्यादा बेस्ट यहाँ पे असर पड़ेगा। વિભાગ બદલાય ત્યારે વચ્ચે કોઈ પણ કોઈ કોરું પાન છોડવું नहीं। अगर देखो सपोज सेक्शन चेंज होता है, विभाग आपका बदलता है, ए के बाद बी आता है, तो उनके बीच में ऐसा नहीं पूरा का पूरा एक अक्खा पूरा पेज आपको नहीं लीव कर देना है, ठीक है। अगर आपका आधा भरा जाता है या थोड़ा सा भी भरा होता है तो आप लीव कर सकते हो, लेकिन पूरा का पूरा पेज आपको नहीं छोड़ना है। જે પ્રશ્ન પત્રમાં વિભાગ ના હોય તે પ્રશ્ન પત્રના પ્રશ્નો પેટા પ્રશ્નો સળંગ લખવાના રહેશે। अगर सपोज कोई भी प्रश्न पत्र में विभाग मतलब सेक्शन मेंशन नहीं है तो आपको सलंग लिखना रहेगा, तो वहां पे ऐसा वो नहीं करना है। પરંતુ નવો પ્રશ્ન નવા પાનથી શરૂ કરવો, लेकिन आपको क्या करना रहेगा, उसमें नए जो प्रश्न आएंगे उसको नए प्रश्न यहाँ पे ये पेज नंबर से स्टार्ट करना है। ऐसा नहीं आधे पे खत्म होता है क्वेश्चन आप उसके नीचे से स्टार्ट कर दो, नहीं। अगर आपका सपोज क्वेश्चन नंबर फाइव स्टार्ट किया आपने, एक पेज भर गया, दूसरे पेज के आधे पे पहुंचे, उसके बाद फिनिश होता है आंसर, तो जो आप सिक्स नंबर का क्वेश्चन लिखोगे वो उसको नेक्स्ट पेज से लिखोगे, उसमें से नहीं लिखोगे। અને બે પ્રશ્નોને વચ્ચે કોરું પાન છોડવું नहीं। जैसा कि अब अगर आपका सेक्शन नहीं मेंशन है, क्वेश्चन वाइज डायरेक्ट है, तो आप क्वेश्चन लिख रहे हो, लेकिन पूरा का पूरा कोई भी दो क्वेश्चन आपने लिखा फाइव एंड सिक्स, उनके बीच में पूरा अक्खा एक पेज नहीं छोड़ देना है, ठीक है, पूरा का पूरा कोरा पेज नहीं छोड़ना है। अगर आप थोड़े लिखते हो उस पेज में तो उसके बाद आप नीचे नहीं लिखोगे, आगे के पेज में लिख दोगे, बट पूरा एक पेज नहीं लीव करना है। तो ये आपके नियम थे। ઉપરોક્ત વિગતોની અપૂર્તતા માટે પરીક્ષાર્થી તથા ખંડ નિરીક્ષક બંને જવાબદાર રહેશે। अगर आपने क्या किया, ऊपर जितना भी बताए गए अगर आपने उसमें से नहीं फिल किया तो इसके जवाबदारी किसको रहेगी, स्टूडेंट्स को भी रहेगा, जो आपका कोऑर्डिनेटर होगा वहां पे खंड निरीक्षक, उसका भी जवाबदारी रहेगा। ओके स्टूडेंट, तो ये हमने अब नियम देख लिया। अब हम देखते हैं इसको कैसे फिलअप करेंगे। तो ये देखो स्टूडेंट, आपका कुछ इस तरह से प्रवेश पत्र मतलब हॉल टिकट दिखेगा। ओके, तो यहाँ पे आपका जैसे कि ये मैंने अपना ही लगाया हुआ है, ठीक है, बताने के लिए आपको एक्सप्लेन करने के लिए मैंने अपना यहाँ पे प्रवेश पत्र मतलब हॉल टिकट यहाँ पे वो किया है। चलो इसको जूम करके देखते हैं अब कैसा दिखता है। मैंने जूम कर दिया जो हमें ज़रूरी था वहाँ पे। आप यहाँ पे देखोगे कि यहाँ पे आपको देखो कंप्यूटर टेस्ट है और ये आपका जो है स्कूल में ही होता है, तो इसका कुछ नहीं। तो हम यहाँ से यहाँ का जूम कर लेते हैं, फिर हम देखते हैं कैसा दिखता है हमें इस तरह से। ओके, ये जैसे कि ऊपर देख रहे हो गुजरात माध्यमिक અને उच्चतर माध्यमिक शिक्षा बोर्ड लिखा हुआ है, परीक्षा विभाग बड़ोदरा। अब यहाँ पे आपको लिखा रहेगा हॉल टिकट मतलब प्रवेश पत्र, देखोगे ये रहा। उसके बाद आपको माध्यमिक शालांत प्रमाण पत्र परीक्षा, जो ईयर में आपकी परीक्षा होगी, जैसे मेरी एग्जाम 2013 में हुई थी टेंथ की। आगे प्रवेश पत्र में दर्शावेल विगतो परीक्षार्थ परीक्षार्थीना आवेदन पत्र अनुसार दर्શાવી છે। अब यहाँ पे आपका जो भी है डिटेल्स दिए रहेंगे, यहाँ पे आपका फोटो लगा रहेगा, यहाँ पे आपको साइन करना होगा। फिर उसके आपको देखोगे परीक्षार्थी नो बैठक क्रमांक मतलब ये आपका सीट नंबर है, जैसे कि यहाँ पे मेरा सीट नंबर A four four five nine one nine है। इसी तरह आपका शाला क्रमांक मतलब ये क्या है आपका, ये शाला क्रमांक स्कूल नंबर है आपका, इंडेक्स नंबर, तो fifteen point three nine seven है। उसके बाद केंद्र क्रमांक दैट मीन्स आपका सेंटर नंबर, तो सेंटर नंबर आप जैसा देख रहे हो जीरो ट्वेंटी है। केंद्र का नाम आपको सेंटर नेम खोखरा अहमदाबाद है मेरा। जन्म तारीख आपका यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ मेंशन रहेगा 11 जुलाई 1998। आगे आप यहाँ पे देखोगे इस तरह से आपके सब्जेक्ट रहेंगे। तो सबसे पहले देखो पहले वाले खाना में आपको बिल्डिंग नंबर ब्लॉक नंबर दोनों, तो ये जो पहला आपको दिख रहा है जीरो सिक्स है हमारा क्या, क्या है हमारा बिल्डिंग नंबर। इसी के बाजू में आपको दिख रहेगा ब्लॉक नंबर, तो 51 आप देखोगे तो यह ब्लॉक नंबर है मेरा। अब आगे ये वाले ब्रैकेट में देखोगे इसमें आपको विषय અને વિષયનો कोड नंबर दिया रहेगा, means subject and subject code number. जैसे कि देखो ये हिंदी का, हिंदी अगर मेरा फर्स्ट लैंग्वेज है तो यहाँ पे मेरा क्या है कोड जीरो टू। अगर आपका सेकंड लैंग्वेज होता है हिंदी तो वहाँ पे उसका कोड अलग दिया रहेगा। दैट मीन्स यहाँ पे आपको कोड नंबर के साथ सब्जेक्ट मेंशन किए रहेंगे। Science and technology, social science, mathematics, सबका कोड यहाँ पे दिया रहेगा आपका। फिर उसके बाद आपका यहाँ पे देखोगे ये वाला जो ब्रैकेट है इसमें जवाबनी भाषा मीन्स अगर आप कौन से मीडियम में पढ़ते हो, आपको किस लैंग्वेज में राइट करना है। गुजराती का पेपर होगा तो मतलब आपका क्या होगा, गुजराती ही होगा वहाँ पे। अब इंग्लिश का पेपर है तो उसमें इंग्लिश ही रहेगा। उसके बाद जो हिंदी है उसका हिंदी ही रहेगा आपका जवाब की भाषा। लेकिन जो एसएस है, सोशल साइंस है, मैथमेटिक्स है, ये सब में सबका चेंज रहेगा। गुजराती मीडियम वालों का गुजराती रहेगा, हिंदी मीडियम वालों का हिंदी रहेगा, इंग्लिश मीडियम वालों का इंग्लिश रहेगा। तो उसका टेंशन नहीं, आपको यहाँ पे जवाबनी भाषा मतलब लिखा रहेगा।
नेक्स्ट आपका इसमें दिया रहेगा परीक्षा की तारीख, दैट मीन्स डेट ऑफ, मतलब किस डेट को आपको एग्जाम है आपकी। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हो हिंदी की एग्जाम है सेवन थ्री टू थाउजेंड थर्टीन को, इसी तरह साइंस का एग्जाम है नाइन को, सोशल साइंस एसएस का एग्जाम है इलेवन को, मैथमेटिक्स का एग्जाम है थर्टीन को, गुजराती फोर्टीन एंड इंग्लिश फिफ्टीन। इस तरह से आपको डेट्स दिए रहेंगे। अब डेट्स के बाजू में आपको यहाँ पे दिया रहेगा टाइमिंग, ठीक है, हॉल टिकट में। तो टाइमिंग जैसे देख रहे हो टेन ओ क्लॉक, टेन ओ क्लॉक, सभी दिन आपका टेन ओ क्लॉक से एग्जाम होगा। अब जैसे तीन घंटे की एग्जाम है तो एंड टाइम आपको पता ही रहेगा, ये स्टार्टिंग टाइम आपको दिया रहेगा यहाँ पे। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पे Answer Book का नंबर, यहाँ पे अगर ओएमआर पे हमारे सिस्टम में क्या था पहले 50 मार्क्स का आई थिंक ओएमआर था, इसलिए ओएमआर मतलब एमसीक्यू वाले का दिया रहता था, और यहाँ पे आपको जो डिस्क्रिप्टिव वाले थे उसके। अगर आपका यहाँ पे एमसीक्यू नहीं होता है तो आपको सिर्फ एक बॉक्स मिलेंगे यहाँ पे, ठीक है, जिसका आंसर लिखना पड़ेगा, आंसर सीट, वो मैं बताऊंगा अभी आगे। यहाँ पे आपका निरीक्षक ने सही, जो आपके साथ कोऑर्डिनेटर होंगे, जो एग्जाम के सामने आपके खड़े होंगे एग्जाम मतलब देखभाल करने के लिए एग्जाम में, तो उनका साइन यहाँ पे आपको ले लेना है डेली के डेली, ठीक है। इससे क्या इंश्योर होगा कि आपने एग्जाम दिया हुआ है। तो यह बात हुई हमारे किसकी, प्रवेश पत्र मतलब हॉल टिकट का, ये सब जानकारी। अब देखते हैं इसमें कैसे फिल करते हैं, ये जानकारी आपको मिल गई। अब आपका ये है Answer Book. तो यहाँ पे सबसे पहले हम इतने को जूम करते हैं और इसको देखते हैं हम किस तरह से राइट करना है, ठीक है। ये हमारा क्या है, हॉल टिकट। तो ओके, हमने जूम कर लिया Answer Book. यहाँ पे आपका आंसर शीट नंबर भी यहाँ पे या फिर यहाँ पे कुछ कहीं पे लिखा रहता है, वो आप देख लेना जब आएगा। अब इसमें देखते हैं इसको फिलअप कैसे करेंगे। सबसे पहले आप यहाँ से स्टार्ट करोगे केंद्र नंबर। केंद्र नंबर मतलब सेंटर नंबर। तो सेंटर नंबर आप देखोगे यहाँ पे पीछे कहाँ है सेंटर नंबर, केंद्र नंबर ए रहा, इस तरह से दिया रहेगा। हो सकता सबका अलग अलग रहता है, ऐसा जरूरी नहीं सबका सेम ही हो। तो यहाँ मेरा जीरो ट्वेंटी टू है, सॉरी जीरो ट्वेंटी है, तो वहाँ मैं क्या लिख दूंगा जीरो ट्वेंटी, इस तरह से आ गया। इसके बाद आपको यहाँ पे देखोगे दूसरा जो ऑप्शन है, यहाँ पे आपका परीक्षार्थी ने सही बोला गया, ठीक है। आपको यहाँ पे साइन आपका, तो साइन आपको कर देना है, अपनी साइन जो आपने हॉल टिकट में किया है वही साइन करना है, ठीक है। आगे सीट नंबर, सीट नंबर आपको यहाँ पे फिलअप करना है। तो पीछे देख लेते हैं सीट नंबर क्या है हमारा, हॉल टिकट ये रहा। आपको जैसे आपने ये साइन किया है हॉल टिकट पे तो वही साइन आपको वहाँ पे भी करना है। अब यहाँ पे परीक्षार्थी बैठक नंबर मतलब सीट नंबर, ये सीट नंबर आपको फिलअप करना है उस सप्लीमेंट्री में। तो A double four five nine one nine, तो यहाँ पे हम फिलिंग फिलअप करेंगे A double four five nine one nine, इस तरह से। पहले हम यहाँ पे इस तरह से ए है, पहले वाले लाइन में ए बी सी इस तरह से आपका दिया रहेगा, जो भी हो आप फिलअप करोगे। उसके बाद अगर आपका सिक्स डिजिट का है तो यहाँ पे फिल कर दोगे, सेवन डिजिट का इसमें मिलेगा तो लास्ट वाले में कुछ नहीं फिलअप करोगे, ऐसे ही रख दोगे। अगर आपका सीट नंबर सेवन डिजिट का है तो पूरा का पूरा यहाँ पे आ जाएगा।
ओके, अब इसको हमें शब्दों में लिखना है, बट कैसे, इंग्लिश वर्ड में। तो सबसे पहले आपको ए लिखना है, तो इस तरह से लिखोगे आप कुछ ए, उसके बाद क्या है आपका ए, उसके बाद फोर लिखा, देन अगेन फोर है तो अगेन फोर स्पेस करके इस तरह से कैपिटल में ही लिखना है। देन फाइव है तो फाइव लिखा, नाइन है तो नाइन लिखा, वन है तो वन लिखा, देन अगेन नाइन है तो अगेन हमने नाइन लिख दिया। इतना आपने फिल कर दिया। तब तक आपके आसपास आते हुए मान लो जो वहाँ के खंड निरीक्षक रहेंगे वो आके अपना यहाँ पे साइन कर देंगे और अपना पूरा नाम यहाँ पे लिख देंगे। ठीक है, ये काम उनका था। अब इतना हमने फिल कर दिया। आगे हम देखते हैं इसके नीचे क्या फिलअप करना है। आगे मैं आपको यहाँ पे वो कर रहा हूँ, तो आप देखोगे यहाँ तक आपने फिल कर दिया, यहाँ उन्होंने अपनी साइन कर ली, कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे आपको ए वाला फिलअप करना है, ये जो आपको दिख रहा है इसको हमें फिलअप करना है। ठीक है, इस तरह से आएगा। तो आप देखोगे यहाँ पे लिखा है विषय अनेक code number, that means subject and उसका कोड नंबर। तो सब्जेक्ट और कोड नंबर में कहाँ से मिलेगा आपको, आपके होल टिकट में से, सब कुछ होल टिकट में से देख के लिखना है। तो यहाँ पे साइड में मैं होल टिकट ला देता हूँ जिससे आपको पता चले। ये रहा होल टिकट। अब आप देखोगे जैसे कि मुझे हिंदी, आज मेरी हिंदी की एग्जाम है, ठीक है, तो मैं क्या करूंगा यहाँ पे सब्जेक्ट में क्या लिखूंगा, हिंदी। कौन सा आपका फर्स्ट लैंग्वेज है, सेकंड है या थर्ड, इस तरह से पूरा लिखोगे, यहाँ पे दिया रहेगा। तो देखो यहाँ पे है आपका हिंदी एफ एल, तो मैंने लिख दिया हिंदी फर्स्ट लैंग्वेज। ओके, आगे यहाँ पे आपको कोड नंबर लिख देना, लिख देना। ये जो बॉक्स दिख रहा है इसमें हम कोड नंबर लिखेंगे इसमें। तो कोड नंबर कैसे लिखोगे, आपको देखो कोड नंबर कहाँ दिया है, इसके आगे दिया रहेगा, ये रहा हिंदी के आगे जीरो टू आपको दिख रहा है, तो जीरो टू हमारा कोड नंबर है, हमने लिख दिया। अब परीक्षा, परीक्षा तारीख, दैट मीन्स किस डेट को आपकी एग्जाम है हिंदी की, उसको आप ये देखो यहाँ पे लिखा रहेगा सामने, आपको आपको भी पता है कौन सी डेट है जिस दिन एग्जाम देने जाओगे, तो यहाँ पे आप डेट लिख दोगे, जैसे कि सेवन थ्री टू थाउजेंड थर्टीन है तो मैंने यहाँ पे seven three two thousand thirteen write कर दिया। अब उसके बाद आता है जवाबनी भाषा। अब हिंदी, अब हिंदी में अगर लिख रहे हो तो यहाँ पे आपको उसका भाषा भी लिखा रहेगा, जैसे हिंदी में दे रहे हो हिंदी, या फिर गुजराती में है। सपोज यहाँ पे आपका सब्जेक्ट क्या है, गुजराती आता है तो आप गुजराती में लिखोगे। यहाँ पे मैथमेटिक्स आता है तो मैथमेटिक्स के लिए कौन सी लैंग्वेज है, आप इंग्लिश मीडियम है तो इंग्लिश होगा, हिंदी मीडियम में हो तो हिंदी होगा, गुजराती मीडियम में हो तो गुजराती होगा मैथमेटिक्स के लिए। ठीक है, तो सब कुछ यहाँ से देख के लिखना है भाषा उसके। जैसे हिंदी का है तो हिंदी के सामने देखो आपका वहाँ पे लैंग्वेज लिखा रहेगा, तो आप इस तरह से कुछ भी लिख सकते हो जो भी आपका रहेगा, हिंदी, इंग्लिश, गुजराती। ठीक है, तो यहाँ पे हिंदी है तो मतलब हिंदी आएगा, बट मैंने यहाँ पे सब समझा दिया। तो इस तरह से आप फिलअप करोगे, इतना काम हो गया। अब इतना फिलअप करने के बाद आपका काम आता है कि बारकोड स्टिकर चिपकाना। बारकोड स्टिकर कहाँ चिपकाओगे, किस तरह से बारकोड स्टिकर दिखता है, ठीक है, वो भी हम देख लेते हैं। उसके बाद खाकी स्टिकर क्या होता है और किस तरह से दिखता है, कैसे चिपकाना है। तो देखो यहाँ पे आगे ये आपका है बारकोड स्टिकर। बारकोड स्टिकर कुछ इस तरह से दिखेगा, आपको ले आके देंगे, इसके पीछे अपने आप स्टिक गम रहता है, वो चिपक जाएगा। कुछ भी आपको ऐसा नहीं गम लेके चिपकाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको इसमें स्टेपल करने की ज़रूरत है। तो इस स्टिकर में आप जैसा देख रहे हो ऊपर आपको सेंटर दिया गया है, लेफ्ट साइड में देखो सेंटर। अब सेंटर कोड आपको दिया गया है जीरो ट्वेंटी था जैसे आपने पीछे देखा। ब्लॉक भी दिया था, ब्लॉक आपने हॉल टिकट में देखा, जैसे यहाँ पे देखोगे, देखो हॉल टिकट दिया है सेंटर नंबर, यहाँ पे देखो ये रहा ब्लॉक क्या है, यहाँ पे 51 है तो 51 एंड यहाँ पे क्या है आपका जीरो ट्वेंटी आपका ब्लॉक केंद्र नंबर मतलब 20, तो यहाँ पे है। इसी तरह आपको सीट नंबर दिया रहेगा। सीट नंबर पीछे आपने देखा हॉल टिकट में क्या था, A forty four fifty nine and nineteen था। इसी तरह आंसर नंबर, अब देखो आंसर नंबर मेन चीज़ ये है, आंसर नंबर ये आपको क्या करना है, अपने यहाँ पे इसको राइट कर लेना है। कहाँ पे राइट करना है, हॉल टिकट में। हॉल टिकट में कहाँ राइट करोगे तो देख लो, सबसे पहले जैसे ही आपको स्टिकर मिले तुरंत आप इस आंसर नंबर को पहले राइट करोगे। जैसे हिंदी की एग्जाम थी तो यहाँ पे हिंदी के वाले एग्जाम के सामने राइट कर दोगे, देन यहाँ पे वो साइन करेंगे जो भी आपके कोऑर्डिनेटर होंगे वहाँ पे। ओके स्टूडेंट, तो उसके बाद आपको यहाँ पे क्या था, हिंदी आपका जैसे सब्जेक्ट दिया रहेगा, सब्जेक्ट कोड दिया रहेगा, ये सब चेक कर लेना है आपको कि आपका ये सेंटर बराबर है, ब्लॉक बराबर है, सीट नंबर आपका ये है, ठीक है, हिंदी आपका है। अब यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे भी आपको डेट दिया रहेगा एंड टाइमिंग दिया रहेगा, ये भी आपको चेक करना है। और यहाँ नीचे आपको SSC कौन सा ईयर है, मीन्स टेंथ का 2013 है तो 13 लिखा रहेगा, 20 है तो 20, 21 है तो 21, जो भी रहेगा वो आपको यहाँ पे लिखा रहेगा। ओके स्टूडेंट, तो ये हुआ हमारा बारकोड स्टिकर। अब देखते हैं खाकी स्टिकर क्या होता है, तो फिर उसके बाद इसको चिपकाएंगे। आपका खाकी स्टिकर कुछ इस तरह से रहता है। यहाँ पे आपको GSEB बोर्ड का यहाँ पे लोगो रहेगा और इस तरह से खाकी स्टिकर दिखता है, ठीक है। ये हुआ खाकी स्टिकर। हमें इसमें कुछ भी नहीं आपको लिखा रहेगा, सिर्फ इसी तरह से रहेगा। अब हम इसको चिपकाते हैं। सबसे पहले बारकोड स्टिकर को स्टिक करेंगे। ये आपका डिटेल्स फिलअप किया हुआ फॉर्म है, है ना, आपका Answer Book का फ्रंट पेज है, डिटेल्स फिलअप किया हुआ। तो इसको हम देखो, ये जो आपको यहाँ पे लाइनिंग दिख रहा है, यहाँ पे हम इस स्टिक करेंगे बारकोड स्टिकर, ठीक है। यहाँ पे लिखा है પાના નંબર દો પરથી પરીક્ષાર્થી માટે અગત્યની સૂચનાઓ વાંચ્યા પછી બારકોડ સ્ટીકર અહીંયા ચોંટાડવું। देखो हमने उसको रीड कर लिया है, अब हम इसको चिपका सकते हैं। स्टार्टिंग में ही हमने इसको रीड कर लिया, तो आपको इतने में ही चिपकाना है। और जो बारकोड स्टिकर होता है वो इतना ही बड़ा होगा, इससे ज़्यादा बड़ा नहीं होता है, ठीक है। आगे पीछे मत करना, एकदम इसके ऊपर थोड़ा बहुत इधर उधर होगा चलेगा, बट बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आना चाहिए। तो चिपकाते हैं इसके ऊपर, तो बारकोड स्टिकर, स्टिकर आपको इस तरह से चिपका देना है, एकदम उसके ऊपर आके चिपक जाएगा बराबर से। नीचे अपने आप स्टिक होता है, वो लोग निकाल के देंगे। अभी आपका बारकोड स्टिकर चिपक गया।
तो मैंने क्या बोला, ये आंसर शीट आपको लिख लेना है। ये जो आंसर शीट नंबर है इसको आपको अपने हॉल टिकट में राइट करना है। कहाँ पे राइट करना है वो पीछे बताया मैंने अभी। ओके, अब क्या होता है, अब अब आपको मिलेगा खाकी स्टिकर। खाकी स्टिकर को आपको यहाँ पे चिपकाना होता है, ठीक है। वो आप कभी भी चिपका सकते हो एग्जाम के दस मिनट पहले। तो इतने में आपका इतना बड़ा खाकी स्टिकर होता है, यहाँ पे आपको इस तरह से चिपका देना है। उसके बाद आपका काम खत्म हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसको क्या करोगे, यहाँ पे चिपका दोगे। यहाँ पे देखो आपका ये खाकी स्टिकर चिपक गया। बट ध्यान रखना है कि ये जो लोगो है इसका जो मुंह है ऊपर रहना चाहिए, लोगो को उल्टा सीधा मत कर देना। ओके, इतना काम हो गया। अब सपोज देखो एक काम और लास्ट में आपका रह जाता है। आप इसके बाद आप क्या करते हैं, स्टार्ट करना शुरू करते हैं। ये स्टिकर बाद में भी लगाओगे चलेगा, बट इतना काम आपको शुरू करते जाना है। अब उसके बाद सपोज आप स्टार्ट करते हैं राइटिंग करना, अपना आंसर राइट किए, ये आपको जो Answer Book है ये भर जाता है। तो आप वहाँ बोर्ड में से दूसरा आंसर शीट मांग सकते हो, जो कोऑर्डिनेटर होंगे उनसे मांगोगे तो वो दे देंगे। तो आपने अगर एक लिया तो आपको यहाँ पे देखो एक मुख्य पूर्वड़ी मतलब ये आपका है, ये जो आपने लिखा हुआ है, ये आपने लिया हुआ है Answer Book, ये आपका क्या है मेन Answer Book. उसके बाद आपने पूर्वड़ी लिया मतलब दूसरी सप्लीमेंट्री लिया, तो कितना लिया, एक लिया तो एक लिख के यहाँ पे वन प्लस वन कितना कर दोगे, टू लिख दोगे। ये लास्ट में आपको करना है, ध्यान रखना है। अगर आपने टू आंसर शीट लिया एक्स्ट्रा तो ये पहला आपका एक मेन, ए टू, तो टोटल कितने हो जाएंगे थ्री। इस तरह से आप इसको राइट करोगे। ओके स्टूडेंट, तो I think ये जानकारी आपको बहुत ही पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। ओके, तो उसके बाद देखोगे आपका कुछ इस तरह से है, यहाँ पे थर्ड पेज पे इस तरह से दिखेगा और यहाँ से आप आंसर लिखना शुरू कर दोगे। ओके स्टूडेंट, तो जैसे आप सेक्शन ए लिखोगे, बाद में क्वेश्चन ए वन नंबर वन जो भी लिखना होगा आप यहाँ से स्टार्ट कर सकते हो। और अगर आप चाहते हो कि हम आंसर को किस तरह से रिप्रेजेंट करें उसका भी वीडियो मैं बनाऊं तो आप नीचे कमेंट करना और मैं उसका वीडियो आपको बना के बताऊंगा किस तरह से आपको आंसर राइट करने हैं, किस तरह से आपको क्या क्या जो वहाँ पे ध्यान रखना है आंसर राइट करते हुए। ओके स्टूडेंट, तो तो आपको I think अब आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बोर्ड बोर्ड में जाते हुए आप घबराओगे नहीं, आराम से अपने डिटेल्स को फिल कर सकते हो, चाहे आप कोई भी मीडियम में हो। ओके स्टूडेंट, तो अब इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जिससे सभी टेंथ के स्टूडेंट या ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं उनको ये जानकारी मिल सके और वो भी आसानी से BOARD EXAM में इसको फिलअप कर सके। तो thank you very much, like, subscribe and share.